Diwali का पावन त्योहार काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन सब भगवान गणेश और लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं, साथ ही घरों में दीपक जलाते हैं। लेकिन दीपावली को लेकर कुछ मान्यताएं प्रचलित हैं। इस दिन कुछ चीज़ों के दिखने से घर में सुख शांति आती है, धन की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है। शकुन शास्त्र के अनुसार गाय को मां का दर्जा प्राप्त है। Diwali ke din केसरिया रंग की गाय का दिखना बहुत शुभ माना जाता है। ये गाय देवत्व का प्रतीक मानी गई है। Diwali ke din इसका दिखना समृद्धि का संकेत माना गया है। शकुन शास्त्र ज्योतिष का ही एक भाग है। शकुन शास्त्र के मुताबिक छोटी-छोटी गतिविधियां हमें हमारे भविष्य के बारे में बहुत सी चीज़ें बताती हैं। छिपकली वैसे तो घर में देखने को मिल जाती है, लेकिन दीपावली की रात गणेश लक्ष्मी पूजन के बाद अगर छिपकली दिख जाए तो ये बहुत शुभ माना जाता है। शकुन शास्त्र में बताया गया है कि Diwali पर छिपकली देखना मां लक्ष्मी के प्रसन्न होने का सूचक माना गया है। Diwali की रात उल्लू का दिखना भी शुभ संकेत माना जाता है। उल्लू लक्ष्मी जी का वाहन माना जाता है, इसलिए उल्लू अगर Diwali की रात दिख जाए तो समझ लें कि आप पर मां लक्ष्मी का आशीर्वाद बना हुआ है। Diwali के समय अगर सपने में उल्लू दिखाई देता है तो जीवन ये आपको धन लाभ होने का संकेत देता है। हालांकि अगर सपने में उल्लू दूर जाता दिखता है, ये धन हानि का भी संकेत होता है। Diwali की रात अगर आपको छछूंदर दिख जाते हैं तो ये खुशी की बात है। शकुन शास्त्र के अनुसार छछूंदर का दिखना पैसे आने का सूचक होता है। अगर Diwali ke din छछूंदर आपको दिख जाए तो आपको इसे भगाना नहीं चाहिए। वैसे तो लोगों में प्रचलित धारणा है कि रास्ते में बिल्ली का दिखना शुभ नहीं माना जाता, लेकिन Diwali ke din बिल्ली का घर में दिखना लाभदायक माना जाता है। शकुन शास्त्र के अनुसार Diwali ke din बिल्ली का घर में दिखना माता लक्ष्मी के आगमन का सूचक माना जाता है।